हमें परेशान कर रहे हैं अन्य विभाग हमें क्यों परेशान कर रहे हैं? जब हम कुछ काम ही नहीं कर पा रहे हैं तो क्यों हमें परेशान किया जा रहा है? हम हम बोलने का मतलब मेरा ये भी है हम छह जो हमें जो हम छह सेवाओं पे लगे हैं जो हमारे छह उद्देश्य हैं हमारा विभाग सिर्फ उस जब हमें हमारा मानदेय नौ हजार तीन सौ है तो उस उनके लिए हमारा वो वही काम बहुत है। हम अन्य विभागों का काम हम बिल्कुल नहीं करेंगे। हाँ और हो सकता है हम सामूहिक रूप से निर्वाचन में भी इस्तीफा दे सकते हैं।
इस्तीफा जो वोट का बहिष्कार है उसको तो आप लगातार कर रहे हैं।
वो भी
अब ये इस्तीफा क्या शब्द है ये क्या माने?
इस्तीफा शब्द ये है हम बीएलओ का काम नहीं करेंगे।
अच्छा।
हाँ इसका हम सामूहिक रूप से बहिष्कार कर देंगे।
अच्छा संगठन अगर हम प्रदेश की बात करें अभी तक कुछ डिसीजन हो पाया है
नमस्कार, आप सभी जितने भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री हैं, ये वीडियो आप सभी के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के बीच में वर्तमान की एक बड़ी खबर साझा करेंगे। हाल ही के अंदर का सरकार का एक बयान है आप सभी के अस्थायीकरण या फिर कहा जाए मानदेय वृद्धि को लेकर, उस बयान को भी आपके मध्य में रखेंगे। सभी से एक अनुरोध है, वीडियो को आप पूरा देखें, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है आप इसे तुरंत ही सब्सक्राइब भी कर लें। अब चलते हैं अपडेट की तरफ।
कि किस तरीके की जो अगली रणनीति होगी वो शुरू होगी?
हाँ, डिस्कशन तो हो रखा है क्योंकि इसके लिए एक समिति गठन की गई है हमारे प्रदेश स्तर पे, जिसमें हमारे निर्देशक महोदय, हमारे बाल विकास अधिकारी महोदय जो भी स्टेट लेवल के हैं, उन सबको उसमें समिति में रखा गया है। कुछ अध्यक्ष के पद पे हैं जो हमारे मंत्री महोदय हैं, उन्होंने इस संगठन में इसका उन्होंने ये समिति का वो निर्णय लिया था, लेकिन उस पर अभी ये है कि उसकी जो वित्त व्यवस्था है उसकी रूपरेखा तैयार करनी है। अगर वो रूपरेखा तैयार हो जाती है मानदेय की, क्योंकि हमारा बाल विकास बहुत ग्रेडों पे काम कर रहा है, मतलब बाल विकास के अंतर्गत और भी जो कार्यक्रम हो रहे हैं वो उसी से वित्त में से होने हैं। और सबसे बड़ा मुद्दा ये बताया जा रहा है कि अभी हमारी बहनों का जो उच्चीकरण हो रखा है उसमें हमारी एक एक सहायिका बहनें भी लगेंगी, तो सरकार ये बात हम तक रख रहे हैं, लेकिन इसका किस तरह से निष्कर्ष निकाला जाएगा, किस तरह से हमारा मानदेय का समायोजन किया जाएगा, वित्त की स्थिति क्या है, उस पर जो समिति गठित हो रही है उस पर कार्यवाही चल रही है, लेकिन उसके कार्रवाई चलते जब तक सरकार हमको लिखित रूप में नहीं देगी, समिति लिख के नहीं देगी कि आगे चाहे चुनाव के बाद है चाहे आचार संहिता से पहले है, लिखित नहीं मिल जाता आश्वासन कि क्या कार्रवाई इन लोगों के द्वारा की गई है, तब तक निरंतर लड़ाई चलती रहेगी। फिर उसमें हमने अभी एक बहुत बड़ी जो सरकार से हमने अपील की थी कि।
आप हमें हमारे पैसे का ब्यौरा दीजिए। हमारा पैसा यानी जो हमारे बहनों के द्वारा आज नौ साल से, शायद मैं 2015 से कह सकती हूँ, नौ, पंद्रह या सोलह से कह सकती हूँ कि नौ साल से हमारा जो है, हम महिला कल्याण कोष का सौ रुपये कटता है, प्रत्येक बहन का कटता है वो। जैसे जो तीन ग्रेड में कार्य करती थी, मिनी थी और सहायिका थी, तो सौ रुपये प्रति माह कटता था हमारी मानदेय से राज्य स्तर पे, जो हमारी राज्य की मानदेय आती थी। लेकिन आज तक हमारी बहनों का रिटायरमेंट हो चुका है, कई बहनें हमारी दुर्घटना में उन्होंने अपना जीवन दे दिया है, तो उन लोगों के लिए कुछ भी पैसा नहीं मिला, जबकि ये महिला कल्याण कोष हम महिलाओं का पैसा हमारे ही द्वारा जमा किया पैसा हमारी महिलाओं को ही मिलना था। लेकिन सरकार ने उस समय ये बोला था कि सरकार भी कुछ उसमें अंशदायी पैसा डालेगी, जैसे सौ रुपये हमारा तो सौ रुपये राज्य डालेगा, लेकिन राज्य ने डाला हो न डाला हो ये तो राज्य सरकार जाने, लेकिन हमने लगाया है लगभग हमारा आज तक वो पैसा करोड़ों में जमा हो जा हो चुका है। सैंतीस करोड़ रुपए लगभग हमारा पैसा जो है जमा हो गया है। तो हमारा जो पैसा इतना जमा हो चुका है तो क्यों हमारी बहनों को नहीं दिया गया? इसका ब्यौरा हम सरकार से मांग
मतलब आपका आपका कहना ये है कि जो महिला कल्याण कोष का धन है उसके साथ कुछ न कुछ खेल चल रहा है।
हाँ जी। बिल्कुल चल रहा है। जब हमारी बहनें खाली हाथ गई हैं रिटायरमेंट के बाद, तो कहाँ वो पैसा था? ये पैसा उन्हीं के लिए था कि हमारी बहनें कोई भी खाली हाथ न जा पाए। लगभग हमने तय मतलब हमने अनुमानित लगाया कि साल भर में वो पैसा चार करोड़ बीस लाख सोलह हजार आठ सौ रुपये लगभग जमा हो रहा है एक साल में। तो आज नौ सालों में तो वो करोड़ों में चले गया है। हमने अनुमानित सैंतीस करोड़ एबव लगा रखा, तो उस पैसे का ब्यौरा कहाँ है? क्यों हमारी बहनें खाली हाथ जा रही हैं? तो ये मुद्दा हमने रखा हुआ है। देख उस पे।